ग्रहों के राजा सूर्य अपनी उच्च राशि मेष में अप्रैल 2023 में जा रहे हैं, जहां वहां उनका सूर्य ग्रहण भी होगा। तो इस एक शुभ परिवर्तन का और एक अशुभ सूर्य ग्रहण का आप पर यानी सभी 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा और किस अच्छे उपाय से हम इस परिवर्तन को शुभ बनाएं, इस पर मैं विस्तार से इस वीडियो में बताऊंगा। जय श्री गणेश। ओम नमः शिवाय। मैं अंशुमान आपका स्वागत करता हूं। सूर्य अपनी उच्च राशि मेष में जा रहे हैं, जहां राहु उन्हें ग्रहण भी लगा रहे हैं। तो एक अच्छी घटना और एक अशुभ सूर्य ग्रहण का दोनों बातों का मिलाकर आप सभी 12 राशियों पर क्या प्रभाव होगा, इस वीडियो में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। वीडियो को शुरू से अंत तक कुछ हिस्सों में मैंने बांट दिया है। सबसे पहले यह देखेंगे कि यह राशि परिवर्तन कब हो रहा है, कब तक रहेगा। फिर जानेंगे सूर्य ग्रहण किस दिन हो रहा है। फिर देखेंगे सूर्य इस मेष राशि में क्या अच्छे परिणाम देते हैं और चूंकि ग्रहण भी हो रहा है इसलिए क्या समस्याएं आएंगी। और फिर 6-7 कॉमन उपाय सभी 12 राशियों के लिए जो हैं वह वीडियो के शुरू में ही मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि सभी 12 राशियों के लिए उपाय कॉमन ही हैं, इसलिए हर राशिफल के साथ उपाय बार-बार रिपीट न करके वीडियो के शुरू में ही मैं आपको बता दूंगा और तब अंत में सभी 12 राशियों का राशिफल अलग-अलग समझेंगे। तो देखते हैं सबसे पहले कि यह राशि परिवर्तन सूर्य का कब हो रहा है। 14 अप्रैल 2023 को सूर्य मेष राशि में चले जाएंगे, जहां वह 13-14 मई 2023 तक रहेंगे। सूर्य ग्रहण भी यहीं 20 अप्रैल 2023 को इसी राशि में होगा। तो क्या प्रभाव आएगा सभी 12 राशियों पर, इस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले ग्रहण बहुत महत्वपूर्ण घटना है, क्योंकि इसमें सूर्य की शक्ति कम हो जाती है। ग्रहण का समय क्या होगा? 20 अप्रैल को भारतीय समय के अनुसार सुबह 7 बजे से लेकर दिन के 12:30 बजे तक सूर्य ग्रहण रहेगा। भारत पर इसका विशेष प्रभाव नहीं होगा, क्योंकि यह ग्रहण भारत में दृश्यमान नहीं है, यानी यह भारत में दिखाई नहीं देगा। तो इससे जो सूतक के नियम होते हैं ग्रहण में, यानी ग्रहण से 12 घंटे पहले जो खाने पीने या देव दर्शन मंदिर जाने आने के नियम होते हैं, उनमें भारत के लोगों को किसी नियम विशेष को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि यह ग्रहण भारत से बाहर के देशों में ही अधिकतर दिखाई दे रहा है। लेकिन चूंकि ग्रहण एक खगोलीय घटना है, यानी कॉस्मिक इवेंट है, इसलिए धरती पर रहने वाले सभी लोगों पर उसका प्रभाव तो पड़ता ही है। तो चूंकि मेष राशि में यह ग्रहण हो रहा है, जो सूर्य की ही उच्च राशि है और सूर्य इस राशि में जा रहे हैं, तो ग्रहण के प्रभाव तो सभी 12 राशियों पर आएंगे ही आएंगे। तो आपको इस सूर्य के मेष राशि में जाने का क्या अच्छा परिणाम होता है उसको पहले हम समझेंगे, फिर उपायों और बाकी चीज़ों पर चर्चा कर लेंगे। देखिए किस पर यह प्रभाव अधिक पड़ेगा। जाहिर सी बात है, सूर्य मेष राशि में अगर ग्रहण लगा रहे हैं, सूर्य का राहु ग्रहण लगा रहे हैं, तो मेष राशि वाले लोग सबसे अधिक प्रभावित होंगे। चंद्रमा भी ग्रहण वाले दिन सूर्य के साथ ही बैठे हुए हैं और बुध भी। तो जिन भी लोगों की सूर्य, चंद्रमा और बुध की दशाएं चल रही हैं, महादशा या अंतर्दशा, वह सभी लोग ग्रहण से विशेष रूप से प्रभावित हो जाएंगे। चर राशि में यह ग्रहण हो रहा है, यानी मेष राशि में। तो जितनी भी चर राशियां हैं, यानी एक, चार, सात, दस, मेष, कर्क, तुला, मकर, यह चारों ही चर राशियां विशेष रूप से इस ग्रहण की वजह से प्रभावित होंगी। अब देखते हैं कि किस नक्षत्र में ग्रहण हो रहा है। यह बहुत महत्वपूर्ण है। अश्विनी नक्षत्र में जब सूर्य होंगे उसी समय यह ग्रहण होगा। अश्विनी नक्षत्र केतु का नक्षत्र है, तो एक तो राहु ग्रहण लगा रहे हैं और उस समय सूर्य केतु के नक्षत्र में है, तो यह एक तरह से कंप्लीट ग्रहण माना जाएगा, यानी इसके प्रभाव बहुत ही सघन होंगे। तो भारत से बाहर जो लोग रहते हैं उन पर प्रभाव बहुत अधिक पड़ने वाला है। भारत के लोगों पर भी पड़ेगा, ज्योतिष के नियमों के हिसाब से पड़ेगा जरूर। हाँ, पूजा पाठ के नियमों के हिसाब से सूतक नहीं लगने का बस एक ही अंतर आ रहा है भारत के लोगों और बाकी विश्व के लोगों में। देखिए, सबसे पहले यह देखते हैं कि जो सूर्य मेष राशि में जा रहे हैं तो एक महीने तक यह सभी लोगों को परिणाम क्या देंगे। अच्छा, पहले अच्छी बातें देखते हैं। सूर्य मेष राशि में उच्च होते हैं, दोनों ही अग्नि तत्व के ग्रह हैं, यानी मेष राशि का स्वामी मंगल भी अग्नि तत्व है, सूर्य भी अग्नि तत्व का है। मेष राशि इसलिए अग्नि तत्व की राशि मानी जाती है। सूर्य पहला ग्रह है, यानी राजा है। मेष राशि पहली राशि है, पहली चीज पर राजा का अधिकार माना जाता है, इसीलिए सूर्य मेष राशि में उच्च माना जाता है। जब सूर्य मेष राशि में आता है तो नौ वर्ष का चैत्र महीना होता है, यह भी पहला महीना होता है, इसलिए यहाँ सूर्य को बल बहुत अधिक मिलता है। यहाँ पर यह भी इस बात का विचार रखिएगा कि मेष राशि ज्योतिष में पूर्व दिशा की राशि मानी जाती है। सूर्य पूर्व में बली होता है, क्योंकि पूर्व से ही उगता है ना, इसलिए पूर्व दिशा की राशि में बैठने से सूर्य बलवान हो जाता है। साथ ही सूर्य जिस राशि में भी जाता है उसके गुणों को प्रकाशित करता है। तो मेष राशि जो है वह किन गुणों को दिखाती है? इच्छा शक्ति, सेहत और इसके साथ साथ आत्मसम्मान, मेहनत, इन सब चीज़ों पर मेष राशि का अधिकार माना गया है। तो इन सब चीज़ों में बढ़ोतरी होगी सभी राशि के लोगों में, यह तो अच्छी बात है। अब समस्या क्या आ सकती है? देखिए, जैसा मैंने कहा था, ग्रहण होगा सूर्य को। सूर्य और चंद्रमा सभी तरह के राजयोगों के बीज माने गए हैं ज्योतिष में, यानी किसी कुंडली में बहुत बड़े-बड़े राजयोग हों लेकिन सूर्य चंद्रमा बहुत कमज़ोर हों तो राजयोग रिजल्ट नहीं देते हैं। तो सभी तरह के राजयोगों का बल या कुंडली में किसी तरह के योग का बल सूर्य चंद्रमा की शक्ति पर निर्भर करता है। इसीलिए ज्योतिष के अनुसार ग्रहण लगने से सभी ग्रहों की शक्ति कम हो जाती है, इसलिए ग्रहण ज्योतिष में अच्छा नहीं माना गया है। अब एक चीज़ का आप ध्यान रखिए कि यहाँ पर सूर्य और चंद्रमा दोनों ही साथ बैठे हुए हैं, इसलिए इस ग्रहण का प्रभाव कंप्लीट ग्रहण माना जाएगा। साथ ही साथ सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या के दिन लगता है और सूर्य ग्रहण के ठीक पंद्रह दिन बाद चंद्र ग्रहण आता है जो पूर्णिमा के दिन लगता है। तो एक तो चंद्रमा भी ग्रहण में शामिल है ही और पंद्रह दिन बाद फिर से चंद्रमा का ग्रहण भी हो जाएगा। तो सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण दोनों ही पंद्रह दिनों के अंदर में आने की वजह से भी सूर्य चंद्रमा की शक्ति कमज़ोर होती है, ग्रहों का परिणाम देने का पावर भी कम हो जाता है। देखिए, ग्रहण के प्रभावों से बृहस्पति रक्षा करते हैं क्योंकि बृहस्पति में बल होता है। गुरु सबसे शुभ ग्रह है, लेकिन इस समय बृहस्पति भी मीन राशि में है जब यह ग्रहण हो रहा है और पाप कर्तरी योग में है, यानी बृहस्पति की एक राशि पहले शनि है और अगली राशि में राहु है, दोनों पाप ग्रह हैं, इसलिए बृहस्पति की स्वयं की शक्ति क्षीण रहेगी, वह सूर्य की रक्षा करने में असमर्थ है। इसलिए भी ग्रहण के उपाय करने बहुत अधिक ज़रूरी हैं। तो यहाँ कोई किसी तरह का बचाव होता हुआ नहीं दिख रहा है, हाई डिस्ट्रक्शन है यहाँ पे कुछ दिनों तक। ग्रहण का प्रभाव कम से कम एक हफ्ते तक तो ज़रूर रहता है। वैसे तो पंद्रह दिन अमूमन मानते हैं ग्रहण का प्रभाव रहता ही रहता है उस राशि पर और उसके सामने वाली राशियों पर, या अगर चर राशि में है तो बाकी चर राशियों पर भी प्रभाव रहता ही रहता है। स्वास्थ्य को विशेष रूप से प्रभावित करता है। सूर्य हमारे शरीर में आँख, पित्त और हड्डी का कारक होता है, इसलिए लीवर, स्पाइन और स्प्लीन और आईज और बोन्स, इन चीज़ों पर सूर्य का अधिकार माना गया है। हमारे शरीर में जो अग्नि का सेंटर है, यानी हमारा जो फायर सेंटर है, सोलर प्लेक्सस, जिसको हम मणिपुर चक्र कहते हैं योग में, यानी पेट, आमाशय, उस पर भी सूर्य का अधिकार माना गया। जठराग्नि पर, जो हमारे शरीर में खाने को पचाती है, लीवर के एरिया पर भी सूर्य का अधिकार माना गया। तो जिन लोगों को इन चीज़ों से जुड़ी हुई कोई बीमारी या समस्या चल रही है, उन्हें अधिक रूप से सतर्क रहना चाहिए। देखिए, ग्रहण अग्नि राशि में हो रहा है, इसलिए ग्रहण के समय में खाना पीना बहुत कम रखना चाहिए, खास तौर पर लिक्विड का सेवन अधिक करना चाहिए। सूर्य को खुली आंख से देखना भी नहीं चाहिए। ग्रहण एक निगेटिव सोलर या कॉस्मिक इवेंट है। हम क्या उपाय करें कि सूर्य ग्रहण का हम पर नकारात्मक प्रभाव न पड़े? सबसे पहली बात, सूर्य हमारे आत्मसम्मान को दिखाता है, राहु उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, तो हमें लो प्रोफाइल मेंटेन करना चाहिए, यानी अपने अधिकारियों से या कलीग से किसी तरह के फ्लैश पॉइंट से बचना चाहिए। कार्यस्थल पर विशेष सावधानी व सतर्कता की ज़रूरत तो रहेगी। दूसरी बात, ग्रहण के समय में दैव शक्ति कमज़ोर हो जाती है, इसलिए शुभ ग्रह भी अपना पूरा परिणाम नहीं दे सकते हैं। कोई भी नया काम शुरू करना चाहते हैं तो कम से कम 10 दिन तक ग्रहण के बाद रुक जाना चाहिए। अति आवश्यक या इमरजेंसी के काम ही अगर कोई ज़रूरी है जो नया शुरू करना है वही करें, बाकी चीज़ों के लिए थोड़े समय तक इंतज़ार करना चाहिए। प्रभाव शरीर पर और स्वास्थ्य पर सूर्य ग्रहण का विशेष रूप से निगेटिव आता है। जैसा मैंने बताया, सूर्य हमारे शरीर में हमारे ब्रेन को और पाचन तंत्र को विशेष रूप से कंट्रोल करता है। तो सूर्य जब ग्रहण में हो, विशेष तौर पर मेष राशि में यानी गर्मी के दिनों में, तो हमें सूर्य की वस्तु यानी गुड़ का प्रयोग करना चाहिए। यह आयुर्वेद की एक किताब है, इसके ग्रंथकार महर्षि वाग्भट कहते हैं कि गुड़ का प्रयोग करने से हमारी पाचन शक्ति मजबूत हो जाती है, फायर पावर बढ़ जाती है। सूर्य को पाचन से जोड़ा गया, देखिए, इसीलिए आयुर्वेद और ज्योतिष यह दोनों आपस में जुड़े हुए माने जाते हैं। ट्रीटमेंट के समय में आयुर्वेद के लोग भी ज्योतिष या कुंडली का विचार करते हैं, पुराने लोग तो ज़रूर करते थे। इसको हम मेडिकल एस्ट्रोलॉजी में यूज़ भी करते हैं। तो गुड़ का प्रयोग करने से सूर्य के बुरे प्रभाव में शांति मिलती है। सूर्य अगर पाचन तंत्र को बिगाड़े तो गुड़ का प्रयोग करना चाहिए। वैसे भी गुड़ की खासियत है, गर्मी के दिनों में गुड़ शरीर को ठंडा रखता है, पाचन को मजबूत करता है और ठंड के दिनों में शरीर में गर्मी को बढ़ाता है और पाचन को फिर से मजबूत कर देता है। इसलिए सूर्य के अन्न गुड़ का आप प्रयोग करिए। महर्षि पराशर सूर्य का अन्न गुड़ बताते हैं गेहूं के साथ, यानी जौ बाजरा जितने भी खाने हैं उनके साथ अन्न के साथ गेहूं और गुड़ भी बताते हैं, क्योंकि गुड़ का शरबत पीने से भी सूर्य का अच्छा इलाज माना जाता है, यानी गुड़ का प्रयोग कीजिए। दूसरी बात, ग्रहण के समय में कुछ चीज़ें आप छू कर संकल्प करके दान ज़रूर कीजिए, यानी ग्रहण जब हो रहा हो उस समय कुछ चीज़ें अपने घर में संकल्प रूप में छू कर दान करने के लिए रख लीजिए। क्या चीज़ें होनी चाहिए? गेहूं, गुड़, तिल, काले तिल और लाल तिल भी आप प्रयोग कर सकते हैं। चना, घी, कुछ पैसा, इन चीज़ों को आप एक तरफ रख लीजिए और ग्रहण जब समाप्त हो जाए उसके बाद मंदिर में जाकर वहाँ दान कर सकते हैं या किसी सफाई कर्मचारी को भी आप दे सकते हैं। इससे भी ग्रहण के बुरे प्रभाव में कमी आएगी। ग्रहण के समय में आप अपने गुरु मंत्र का जप कर सकते हैं। पूजा तो नहीं करनी चाहिए, लेकिन गुरु मंत्र का माला पे जप जरूर कर सकते हैं। इसके अलावा सूर्य के मंत्र या आदित्य हृदय स्तोत्र का भी पाठ कर सकते हैं। ओम घृणि सूर्याय नमः मंत्र का भी जप कर सकते हैं। ग्रहण के पश्चात घर को विशेष रूप से गंगा जल से धोकर साफ कर लेना चाहिए, तो ग्रहण के बुरे प्रभाव नहीं मिलते हैं। इतने सारे अगर आप उपाय कर लेंगे तो आपको सूर्य के मेष राशि के गोचर का और अच्छा प्रभाव मिलेगा और ग्रहण के बुरे प्रभावों से भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। अब सभी 12 राशियों का राशिफल शुरू करने से पहले एक विनम्र निवेदन आपसे, अगर अभी तक आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो कृपया इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और भविष्य में ऐसे ही रोचक वीडियोस देखने के लिए आप सब्सक्रिप्शन बटन के साथ लगी घंटी को भी ज़रूर दबा दीजिए। अगर आपको अपने कुछ व्यक्तिगत सवाल सूर्य ग्रहण से जुड़े हुए पूछने हैं तो आप वीडियो में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मैं भरसक अधिक से अधिक सवालों का जवाब देने की कोशिश ज़रूर करूंगा। अब मेष राशि से हम राशिफल की शुरुआत करते हैं। मेष राशि के लिए सूर्य दो तरह का परिणाम देंगे। पहला, सूर्य इस राशि के लिए पांचवें भाव के मालिक माने जाते हैं, यानी अच्छा भाव, लक्ष्मी, संतान, विद्या। वह जब अपनी उच्च राशि में आपकी राशि के ऊपर से गोचर करेंगे तो आपके प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि करेंगे। काम के लिए अच्छा है, इन्फ्लुएंस बढ़ेगा। खासतौर पर जो लोग भी सरकारी क्षेत्रों में हैं या राजनीति में हैं उनके लिए यह अच्छा योग कहा जा सकता है। पद प्राप्ति के योग बनते हैं। इस पर आपके कर्म स्थान के स्वामी शनि की भी दृष्टि है, जो अभी अपनी राशि में है। तो शनि वैसे सूर्य को देखते हैं तो समस्याएं तो देखते हैं, लेकिन अभी दोनों ही मजबूत स्थितियों में हैं और दोनों ही चूंकि आपकी राशि के लिए अच्छे घरों के स्वामी हैं, इसलिए उन दोनों का मैंडेट पॉजिटिव है आपके लिए। तो लगभग पूरे महीने ग्रहण के कुछ दिनों को छोड़कर आपको सूर्य अच्छा परिणाम देंगे, लेकिन जब ग्रहण होगा यानी 20 अप्रैल के पास, उस समय आपको बहुत अधिक सतर्कता इन्हीं बातों में रखनी पड़ेगी, यानी अपने स्टेटस को बचाने की जद्दोजहद करनी पड़ेगी। कार्यस्थल पर किसी से टकराव ना हो जाए, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। अपने घर में किसी तरह की तकलीफ की घटनाओं से आपको बचना पड़ेगा, खास तौर पे अग्नि और चोरी, इन दो घटनाओं से आपको विशेष तौर पर सावधानी रखनी पड़ेगी। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें आप करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। वृष राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके बारहवें भाव से हो रहा है। अपनी उच्च राशि में बारहवां भाव खर्च को दिखाता है, विदेश को दिखाता है, घूमने फिरने को दिखाता है, सेहत की समस्याओं को भी दिखाता है। इन सब चीज़ों में सूर्य बढ़ोतरी ला देंगे। सूर्य आपके चौथे घर के मालिक है, यानी आपके रेजिडेंस के मालिक हैं। तो जो लोग भी विदेश जाना चाहते हैं उनका तो काम बनाते हुए सूर्य दिखाई दे रहे हैं। जिन लोगों का भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है उनके लिए भी अच्छा है, क्योंकि शनि की भी तीसरी दृष्टि रहेगी सूर्य के ऊपर और विदेश के घर के ऊपर। शनि आपके कर्म स्थान के स्वामी हैं, तो कार्यस्थल में आपके तरक्की आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। यह पूरे महीने आपको अच्छे परिणाम सूर्य दे सकते हैं, लेकिन सेहत संबंधी समस्याएं आपको विशेष तौर पर परेशान कर सकती हैं। तो ग्रहण का ज़्यादा जो निगेटिव प्रभाव है वह वृष राशि वाले लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि सूर्य आपकी आँखों और स्किन और लीवर, इन तीन चीज़ों को बुरी तरह से प्रभावित कर सकते हैं। आपको हॉस्पिटल संबंधी खर्चे बढ़ेंगे यहाँ पर। सेहत की सावधानी को अधिक तो आपको देखना पड़ेगा। अचानक घर से दूर जाने का योग या ट्रांसफ़र का भी योग नौकरी में बन सकता है। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं आप चाहें तो उन्हें कर सकते हैं। मिथुन राशि के लिए सूर्य का गोचर ग्यारहवें इनकम के घर से हो रहा है। वहाँ भी वह अपनी उच्च राशि से गोचर कर रहे हैं। आपकी राशि के स्वामी बुध के मित्र हैं और तीसरे घर के स्वामी बनते हैं सूर्य, जो एफर्ट्स को यानी प्रयास को दिखाता है। तो अभी सूर्य के साथ बुध भी बैठे हुए हैं। जब सूर्य इस राशि में गोचर करेंगे तो बुध भी मेष राशि में ही बैठे हुए हैं। तो आपका प्रयास और आपकी मेहनत पूरी आपके साथ रहेंगे और उसका आपको फ़ायदा भी मिलेगा, क्योंकि आपकी राशि का स्वामी बुध सूर्य के साथ ग्यारहवें इनकम के घर में साथ बैठा हुआ है। हाँ, राहु भी वहाँ बैठे हुए हैं, तो आपको ध्यान ज़रूर रखना चाहिए कि बुद्धि में ज़िद नहीं आनी चाहिए। सिर्फ इसी बात से नुकसान हो सकता है, नहीं तो बाकी सब चीज़ों के लिए यहाँ यह गोचर अच्छा है। शनि की तीसरी दृष्टि भी आएगी भाग्य के घर से, भाग्य का पूरा सपोर्ट आपको रहेगा। तो यह गोचर मिथुन राशि वाले लोगों के लिए अच्छा रहेगा। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय दिए हैं ग्रहण से बचने के लिए, उन्हें ज़रूर कर लीजिए। कर्क राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके दसवें भाव से होगा, कर्म स्थान से होगा, वह भी उच्च राशि में। काम में तरक्की के योग आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे, लेकिन चूंकि यहाँ ग्रहण भी होगा दसवें कर्म भाव में, तो आपको काम में विशेष सतर्कता भी रखनी पड़ेगी। अब देखिए, जिस दिन ग्रहण हो रहा है उस दिन आपकी राशि के स्वामी चंद्रमा भी सूर्य और राहु के साथ ही कर्म स्थान में बैठे होंगे। तो ये जो 20 तारीख से लेकर 25-26 तारीख तक का अप्रैल में समय है, आपको विशेष रूप से सावधान रहना चाहिए। अभी आपके उस समय राशि के स्वामी चंद्रमा भी कमज़ोर स्थिति में होंगे और कर्म स्थान पर ही आपके ग्रहण भी हो रहा होगा। तो एक सप्ताह लगभग आप विशेष सावधानी रखिएगा अपने काम की जगह पर, और पिता की सेहत और उनसे संबंधों को लेकर भी आपको सतर्क रहना चाहिए। सूर्य आपके दूसरे घर के यानी धन भाव के भी स्वामी बनते हैं और राहु के साथ ग्रहण में होंगे। साथ में बुध भी होगा जो आपके खर्चे के घर का स्वामी है। तो अचानक परिवार में किसी तरह की कोई विशेष इमरजेंसी आने की वजह से आपको पैसे का खर्चा भी बढ़ता हुआ दिख रहा है। अगर ग्रहण के कुछ समय की बात छोड़ दें तो वैसे सूर्य का यह गोचर आपके लिए अच्छा साबित होने वाला है। उच्च का सूर्य आपके कर्म स्थान में आपको रिकॉग्निशन दिलाएगा और आप अपने कार्य क्षेत्र में अच्छी चमक के साथ आगे ज़रूर बढ़ेंगे। सूर्य ग्रहण के बुरे प्रभाव से बचने के लिए वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं, आप चाहें तो उन्हें कर सकते हैं। सिंह राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके नवें भाव से अपनी उच्च राशि में होगा। अगर राशि का स्वामी ही अपनी उच्च राशि में जाए, वह भी भाग्य और धर्म के घर से, तो फिर अच्छे परिणाम आने चाहिए। तो सिंह राशि वाले लोगों को अच्छे परिणाम तो ज़रूर मिलेंगे मेष राशि में सूर्य के जाने से, लेकिन यह भी ध्यान रखिए कि सूर्य का ग्रहण भी होगा, यानी आपकी राशि के स्वामी ग्रहण में भी रहेंगे राहु से, और राहु नौवें भाव में उनको ग्रहण लगाएगा, यानी धर्म के घर में, पिता के घर में, अधिकारी के घर में। तो आप धर्म से दूर जाएंगे और पिता व अधिकारी वर्ग से टकराव करेंगे तो आपके भाग्य को ग्रहण बिल्कुल ही बहुत नुकसान पहुंचाता हुआ चला जाएगा। इन बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तो ग्रहण का निगेटिव प्रभाव आप पर कम आएगा। लेकिन यहाँ पर ऐसा लगता है कि आपका चूंकि बुध भी वहाँ बैठा होगा, बुध भी ग्रहण में होगा, तो बुद्धि की कमजोरी, ऊपर से शनि भी इस ग्रहण को और सूर्य को देख रहा होगा। शनि आपके लिए आपके शत्रु ग्रह हैं, इसलिए समस्याएं आपके लिए आएंगी ज़रूर। 20 अप्रैल से लेकर 27 अप्रैल तक का समय विशेष होगा, आपके लिए क्रिटिकल होगा। किसी तरह के फ्लैश पॉइंट से बचिए, किसी तरह के झगड़े विवाद से आपको बहुत बचना चाहिए, वरना कोर्ट कचहरी मुकदमे तक भी बात जा सकती है, सेहत की भी समस्या आ सकती है। तो दो तरह का परिणाम आपको सूर्य इस राशि परिवर्तन में देंगे, एक तो अच्छा अपनी उच्च राशि में जाने का, दूसरा निगेटिव जो ग्रहण में जाने की वजह से होगा। तो निगेटिव प्रभाव से बचने के लिए वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं, आप चाहें तो उन्हें कर सकते हैं। कन्या राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके आठवें भाव से हो रहा है। अब सूर्य आपके बारहवें यानी खर्चे के घर के मालिक हैं, वह आठवें भाव में जा रहे हैं। सेहत की समस्याएं आपको आती हुई दिख रही हैं और उन पर खर्च बढ़ता हुआ दिख रहा है। लेकिन जो लोग भी शेयर मार्केट का काम करते हैं उनके लिए अच्छा है, क्योंकि यहाँ सूर्य भी उच्च का होगा, राहु भी यहाँ होगा, स्पेकुलेशन का प्लैनेट, और बुध जो फाइनेंस के सेक्टर्स का मालिक है और आपकी राशि का स्वामी, वह भी आठवें घर में ही होगा। आठवां घर अचानक धन प्राप्ति को दिखाता है, लेकिन आपको ग्रहण और ग्रहण के एक सप्ताह बाद यानी 20 से 27 अप्रैल तक किसी तरह के रिस्की इन्वेस्टमेंट से या स्पेकुलेशन से बचना चाहिए। बाकी समय में सूर्य का यह गोचर आपको इन मामलों में तो अच्छा परिणाम देगा। एक तरह का विपरीत राजयोग जरूर बना रहे हैं सूर्य, यानी बारहवें अशुभ भाव के स्वामी आठवें अशुभ भाव में उच्च होकर जा रहे हैं, तो अच्छा है। जो लोग भी धर्म से जुड़े हुए हैं उनके लिए अच्छा है, लेकिन शनि की तीसरी दृष्टि यह चीज़ों को ज़रूर बिगाड़ेगी, खास तौर पर स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं दे सकती है। जो लोग डॉक्टर्स हैं उनके लिए अच्छा है, लेकिन उनके प्रोफेशन में उनको तरक्की देखने को ज़रूर मिलेगी। तो कुछ जो समस्याएं आ रही हैं उनसे बचने के लिए वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताया है उन्हें आप कर लीजिए। तुला राशि के लिए सूर्य का गोचर आपकी राशि से सातवें भाव में हो रहा है। सूर्य दो तरह का आपको परिणाम देंगे। देखिए, सूर्य का सातवां गोचर कभी भी बहुत शुभ नहीं माना जाता है, लेकिन सूर्य जब भी राशि को देखते हैं तो प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि करते हैं, यह निश्चित बात होती है। सूर्य आपकी राशि के लिए पॉजिटिव प्लैनेट है। क्यों? क्योंकि वह आपके ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं, यानी इनकम के घर के स्वामी हैं, कॉन्टैक्ट्स के घर के स्वामी हैं। जब वह सातवें व्यापार के घर से गोचर करेंगे तो आपके प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि करेंगे, यानी आपके नए-नए कॉन्टैक्ट्स बनेंगे। लेकिन यहाँ ग्रहण भी हो रहा है, वह भी आपकी राशि से सीधे सातवीं राशि में, यानी सूर्य आपकी राशि को तो देख ही रहे हैं और ग्रहण के सूर्य हैं, तो वह आपको तकलीफ भी दे सकते हैं, खर्चे आपके बढ़ सकते हैं, इनकम में स्क्वीज फील करा सकते हैं सूर्य। खासतौर पर 20 तारीख से 27 अप्रैल तक आपको अधिक यह निगेटिव रिजल्ट्स देखने को मिल सकते हैं, तो सावधानी रखिए। Exercise caution while making investments और मेकिंग फ्रेंड्स। किससे हमें अपना काम लेना है इस पर बहुत सोच समझ के साथ फूंक फूंक कर आपको कदम बढ़ाना चाहिए। ग्रहण के पश्चात सूर्य आपको अच्छे परिणाम देंगे, लेकिन जीवन साथी के साथ संबंधों को लेकर भी या उनकी सेहत को लेकर आपको चिंताएं आ सकती हैं। ग्रहण आपके सातवें घर में हो रहा है, व्यापार और विवाह का घर होता है। अच्छी बात सिर्फ एक यही है कि यहाँ शनि की तीसरी दृष्टि है। आप कहेंगे शनि की दृष्टि तो सूर्य और राहु दोनों पर अच्छी नहीं होती है, यह बात सही है, लेकिन शनि आपकी राशि के लिए इम्पॉर्टेंट और पॉजिटिव प्लैनेट है और अभी अपनी ही राशि में है, तो वह चीज़ों को बिगाड़ने की नहीं बल्कि संभालने की कोशिश करेंगे। तो शनि के उपाय करते रहिए और ग्रहण के निगेटिव इम्पैक्ट से बचने के लिए वीडियो को शुरू में जो मैंने उपाय बताए आप उन्हें कर लीजिए।
वृश्चिक राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके छठे भाव से होगा, नौकरी के घर से। सूर्य वैसे भी आपके दसवें कर्म स्थान के स्वामी हैं। काम में प्रमोशंस देखने को आपको जरूर मिलेंगी जब सूर्य का प्रभाव राहु के साथ जुड़ा हुआ नहीं रहेगा। यानी अगर हम इस एक महीने में विचार करें तो जब सूर्य राहु के साथ नहीं होंगे तब उनका बेस्ट रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। यानी 14 तारीख से 19 तारीख तक अप्रैल में सूर्य अपना सबसे अच्छा प्रभाव आपको देंगे। नौकरी में आपको प्रमोशन भी मिल सकता है और अच्छे प्रभाव देखने को ज़रूर मिलेंगे। लेकिन 20 अप्रैल से 27 अप्रैल तक ग्रहण का पूरा एक हफ्ता, यानी 20 अप्रैल को ग्रहण होगा लेकिन उसके प्रभाव तो एक हफ्ते तक ज़रूर पूरे मिलेंगे। उस दौरान आपको कार्य क्षेत्र में समस्याएं झेलनी पड़ सकती हैं। सूर्य आपके कर्म के मालिक बनते हैं, अधिकारी वर्ग के मालिक बनते हैं। किसी तरह की अधिकारी वर्ग से होने वाली समस्या आपको पेश आ सकती है। किसी तरह के भी झगड़े मुकदमे से आपको अपने आप को बचाना चाहिए। अनावश्यक का झगड़ा हो जा सकता है जिसमें आपका कोई रोल नहीं हो, तो किसी तरह के थर्ड पार्टी मीडिएशन से भी आपको बचना चाहिए। यानी दो लोगों का झगड़ा हो रहा है उसको सुलझाने जाएंगे, आप ही समस्या में आ जाएंगे। इन बातों का आपको अधिक ध्यान रखना पड़ेगा। सेहत में भी जो लोग लीवर की या आंखों की समस्या से जूझ रहे हैं उनके लिए तकलीफ बढ़ सकती है। तो आपको वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं वो करने चाहिए। धनु राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके पांचवें घर से हो रहा है। सूर्य आपकी राशि के स्वामी बृहस्पति के मित्र हैं और आपके भाग्य के घर नवें घर के स्वामी हैं और पांचवें घर लक्ष्मी स्थान से गोचर कर रहे हैं, तो अच्छा परिणाम देंगे क्योंकि उच्च राशि में है, यानी भाग्य का मालिक ही उच्च राशि में चला गया है। पांचवा घर संतान और पैसे को दिखाता है, इन दोनों चीज़ों में तरक्की देखने को मिलेगी। यह विद्या को भी दिखाता है, तो जो स्टूडेंट्स हैं एग्जाम्स के लिए अपीयर हो रहे हैं या एकेडमिक से जुड़े हुए हैं, कोई टीचर भी हैं, उनके लिए भी इम्प्रेशंस अच्छे आएंगे या उनके स्टूडेंट्स के रिजल्ट्स अच्छे आएंगे। यहाँ सूर्य दो तरह का परिणाम देंगे। ग्रहण जब होगा तब निगेटिव हो जाएंगे, लेकिन ग्रहण नहीं होगा उस समय पॉजिटिव रहेंगे। तो 14 अप्रैल से लेकर 19 अप्रैल तक सूर्य सबसे अधिक पॉजिटिव आपको रिजल्ट देंगे। वहीं 20 अप्रैल को ग्रहण होगा तो उसके एक हफ्ते बाद तक वो निगेटिव रहेंगे, फिर धीरे धीरे पॉजिटिव हो जाएंगे। तो आपको सूर्य ग्रहण की वजह से निगेटिव प्रभाव क्या मिल सकते हैं? संतान की सेहत को लेकर समस्या हो सकती है और किसी नई नौकरी के लिए इंटरव्यू में जाना हो तो आप 20 अप्रैल से 27 अप्रैल तक नहीं जाएं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आप टाल सकते हैं तो टाल लीजिए। किसी तरह के अप्रेजल्स के लिए, यानी जॉब कर रहे हैं तो अप्रेजल्स का अगर टाइम है और एक हफ्ते की मोहलत मांग सकते हैं तो मांग लीजिए, अच्छा रहेगा। वरना आपके कामों का उचित पुरस्कार, मुआवजा, अप्रिसिएशन, रिकॉग्निशन आपको मिलेगा नहीं इस दौरान। बाकी समय के लिए सूर्य का गोचर आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं बुरे प्रभावों से बचने के लिए, उन्हें आप कर सकते हैं।
मकर राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके चौथे भाव से हो रहा है। सूर्य आपके लिए अच्छे ग्रह नहीं बनते हैं। एक तो आपकी राशि के स्वामी के मित्र नहीं है, अष्टम भाव आठवें घर के मालिक बनते हैं, समस्याएं देने वाले ग्रह हैं। वह अगर अपनी उच्च परिस्थिति में आपके चौथे घर में यानी परिवार के घर में बैठ जाएं तो फिर परिवार में समस्याएं देंगे और आपकी शनि की साढ़े साती भी चल ही रही है। वाहन चलाते समय भी बहुत सावधान रहना चाहिए, क्योंकि चौथा घर वाहन को भी दिखाता है और आठवां घर एक्सीडेंट्स को दिखाता है। तो चौथे और आठवें का संयोग हो जाना चोट को दिखाता है, सावधान रहिएगा। यहाँ से सूर्य अपनी सातवीं दृष्टि से आपके करियर को भी देखते हैं, तो करियर में भी उथल-पुथल मचा सकते हैं। खास तौर पर ग्रहण हो रहा है तो यह प्रभाव और अधिक इंटेंसिफाइड हो जाएंगे, यानी 20 अप्रैल को जो ग्रहण हो रहा है तो 20 से 27 अप्रैल तो आपको विशेष रूप से सतर्क रहना चाहिए। मकर राशि वाले लोगों के लिए सूर्य का यह ग्रहण अच्छा नहीं है, यह गोचर भी अच्छा नहीं है, क्योंकि चर राशि है, जैसा मैंने बताया था चर राशियों के लिए यह सूर्य का गोचर और ग्रहण अच्छा नहीं है। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं आप उन्हें कर लीजिए ज़रूर। कुंभ राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके तीसरे घर में हो रहा है। तीसरे घर से सूर्य अच्छा गोचर मानते हैं, वहाँ अपनी उच्च राशि में है, तो तीसरा घर नए काम को दिखाता है, नई शुरुआत को दिखाता है। आप चाहें तो कर सकते हैं, कोई भी नया काम शुरू हो जाएगा, अच्छा है आपके लिए। भाग दौड़ बनी रहेगी, स्पेशली जो लोग सेल्स एंड मार्केटिंग के क्षेत्रों में हैं या पब्लिक रिलेशंस से जुड़ा हुआ कोई भी काम करते हैं उनके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन सूर्य यहाँ भी दो तरह का परिणाम देंगे। देखिए, जब ग्रहण में नहीं होंगे यानी 14 अप्रैल से 19 अप्रैल तक सूर्य आपको पॉजिटिव रिजल्ट देंगे, क्योंकि यहाँ आपकी राशि के स्वामी शनि की भी दृष्टि उन पर रहेगी। तो शनि सूर्य के रिजल्ट को बिगाड़ेंगे नहीं, बल्कि सूर्य को रिजल्ट अच्छा देने के लिए प्रॉड करेंगे, अच्छा है। लेकिन राहु जब यहाँ आएंगे, यानी राहु तो यहीं है मेष राशि में ही, और सूर्य के साथ जब पूर्ण रूप से ग्रहण में आ जाएंगे 20 अप्रैल को, तब आपको यहाँ समस्याएं देखने को मिल सकती हैं। मेष राशि में जब भी राहु के साथ सूर्य होते हैं तो व्यक्ति को सर में तकलीफ हो सकती है, चोट चपेट या अधिकारी वर्ग से विवाद हो सकता है, इन पे आपको सतर्क रहना चाहिए। यहाँ से सूर्य आप सातवीं दृष्टि से आपके भाग्य के घर को देखेंगे तो समस्याएं आपको भाग्य से भी आएंगी, यानी भाग्य आपको अचानक रूठा हुआ दिखाई देगा और यहाँ शनि की साढ़े साती भी चल ही रही है। इसलिए ग्रहण के कारण सूर्य आपको कुछ समस्याएं ज़रूर दे रहे हैं और साढ़े साती के कारण वह समस्याएं बढ़ती हुई दिख रही हैं। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए आप उन्हें ज़रूर कर लीजिए। मीन राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके दूसरे घर से हो रहा है। सूर्य आपके लिए राशि से छठे भाव के मालिक हैं, यानी समस्याएं किसी तरह का कर्ज, किसी तरह का झगड़ा, इन्हीं सब चीज़ों को सूर्य नोटिफाई करते हैं आपकी राशि के लिए। और जब वह अपनी उच्च राशि में जाएंगे तो अचानक आपके खर्चे इन्हीं चीज़ों पर होंगे। परिवार में किसी से विवाद हो सकता है और आपको बहुत संभलना चाहिए। आपकी वाणी बहुत कटु हो जाएगी, क्योंकि यहाँ राहु भी बैठेंगे वाणी स्थान पर। सूर्य और राहु दो पाप ग्रहों का बैठना, सूर्य तो वैसे क्रूर ग्रह है लेकिन राहु पाप ग्रह है, और इसी समय ग्रहण में शामिल होना सूर्य का आपको अचानक आपके बुरे बोलने की वजह से आपको समस्याएं आ सकती हैं। तो इसी से उपाय भी निकलता है, बुरा बोलिए ही नहीं, किसी तरह के किसी फ्लैश पॉइंट क्लैश से अपने आप को बचाइए। फिर भी आपको कुछ ना कुछ परिवार में खर्चे या विवाद तो आएंगे ज़रूर, धैर्य से उन्हें निपटारा कीजिए। आपकी साढ़े साती शुरू हो चुकी है तो साढ़े साती के प्रभाव भी आपको शनि अभी दे रहे हैं। अब शनि आपको इस समय सूर्य और राहु को भी देख रहे हैं, तो इन सारे निगेटिव प्रभावों में वह वृद्धि कर देंगे। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं आप चाहें तो उन्हें कर सकते हैं। अभी आपको और भी वीडियोस दिखाई दे रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर, आप चाहें तो इन्हें भी देख सकते हैं। शनि के राशि परिवर्तन का भी उपाय है और गुरु के राशि परिवर्तन से भी या गुरु से जुड़ी हुई वीडियोस भी आप चाहें तो देख सकते हैं। ईश्वर हम सबका कल्याण करें। हरिओम।